नमस्कार दोस्तों आप सब का सौगा थे लेट सी इंसाइड यूट्यूब चैनल पर और मेरा नाम है विजय है तो आज की इस वीडियो में हम इस जो ड्रिल मसीन है इसकी हम बेटरी चेंज करने वाले क्योंकि इसके साथ दो बेटरी पेक आया थे दोनों ही खराब हो चुके और इसके बेटरी लिटियम आयन बेटरी लगी 12V का इसमें पावर आउटपुट होता है और 1.2 MPR की बेटरी पेक है पूरा तो जो बेटरी पेक है उसके तीन सेल लगे है जिस प्रकार से मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि इसकी जो बेटरी वो खराब हो च देख सकते हैं तो पहले मैंने सोचा था कि मैं नई डिल मसीन खरीद लेता हूं फिवार में सोचा कि नहीं है इसकी हम बेटरी चेंज करेंगे क्योंकि बढ़िया है तो इस डिल मसीन में बेटरी कैसे खराब होई क्योंकि इसके जो एंपीर है वो कम होचुके लगबबच ब बेटरी पेक बना है जो कि 12V 1.2A का पूरा पेक होता है और इसमें बेटरी लेगी SunPower कोई सी कमपनी होती होगी SunPower उसकी लेगी लेकिन ये एक साल के पहले ही खराब हो चुकी है तो इस प्रकार से कुछ बेटरी होता है इसका ये connector होता है जो हमाई drill machine में fit हो जाता है तो कुछ सिसका का power bank है तो इसके अंदर भी lithium-ion battery की sale लगे है तो lithium-ion sale लगे तो आप इसको देख सकते हो तो इसको मैं मैंने इसको अभी अभी ही खरीदा था तो मैंने इसका भी वीडियो आपको बताया था कि इसके अंदर lithium-ion battery लगे तो इसका हम use काफी अच्छी तरीके से कर सकते है तो इसके अंदर जो sale लगे है वो total 5 sale लगे है और एक sale की जो capacity है वो 2000 mh की है तो इस प्रकार से उसको हम open करेंगे open करते समय आपको ध्यान रखना है कि कुछ भी अंदर डेमेज नहीं होना चाहिए कि लिदे मायन sale बड़े ही नाजुक होते है यदि उसके अंदर screw driver अंदर घुस गया या कुछ उसमें हो गया problem तो वो damage ज़्यादा होता है और उसमें आग भी लग सकती है और कुछ भी हो सकता है तो इसको आपको बहुत ही समल के काम करना है तो जो power rating में बिल्कुल सेम है तो यह जो तीन इसके अंदर टोटल फाइब सेल लगे है तो इसमें से हमको तीन सेल का ही सिर्फ काम है दो सेल हम रहने देंगे जिससे हमारा power bank भी बड़ी तरीके से काम करता रहेगा लेकिन जो power bank का की capacity है वो 10,000 image नहीं रहेगी वो 4,000 image सकते हैं पूरे ही पांचों सेल को इसमें पेरेलर में connect कर रहा है और इसकी capacity आप देख सकते हैं जबकि यह 2,000 image है और इसमें भी वही नंबर की बैटरी ड़ी है 18650,000 image की बैटरी इसमें भी वही लगी बैटरी मतलब सेल लगावा है तो हमको एक बैटरी पेक बनाना है 12V क तो हमां जो drill machine को जो चला सके तो इस परकार से यह है तो आप देख सकते हैं तो इसको फटावट dismantle कर लेता हूं और हमको जितना काम है हम उतने ही सेल लेंगे बागी की सेल इसमें वापिस पूट कर देंगे तो इसमें दो फायदा हो गया है हमको एक तो बिलकुल बढ़िय quality की हमको battery मिल गई है जो मलब sale होता है lithium-ion sale और उसके बाद में हमारा power bank का भी हमको हमको वापिस मिल जाएगा क्योंकि power bank की सिर्फ capacity कम हुई है बागी power bank का हमको circuit मिल गया है और circuit के साथ में इसमें torch भी आपको मिलती है तो यह सिसका का power bank जरी आपको खरीदना हो तो इसके link म description में दे दूँगा video की description में आपको मिल जाएगी वहाँ से आप खरी सकते हो यह आपको lithium-ion वाला sale वाला power bank चाहिए तो नहीं तो आप lithium polymer का भी आप power bank खरी सकते हो lithium polymer में आपको इस प्रकार से ऐसे sale देखने को नहीं मिलते है उसमें single piece में battery होती है जो सिर्फ power bank के use में ही लिए मंगवाया था कि जो drill machine है उसकी battery में change करूँगा तो जो हमारा power bank है उसको में वापिस reassemble कर देता हूँ और यह वापिस बढ़िया तरीके से काम करेगा उसमें कोई दिक्कत नहीं होगी कि आप इसको चार्ज कर सकते हो इसको आप वापिस use कर सकते हो बसकी capacity कम हो गई इसमें कोई फर्क नहीं पड़ेगा कि बाकी के सेल कम हो गए तो charging करते हैं से हमें कुछ प्रॉब्लम आएगी कुछ भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली तो इस प्रकार से हमने इसको पेक कर दिया है और जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ जब तक तो मैं इसको यू इसमें पर बेटरी पेक है मैं इसमें से देखते जा रहा हूँ कि किस परकार से इसको फिटिंग की गई थी क्योंकि कमपनी फिटिंग मुझसे तो दोबारा नहीं होगी लेकिन आपको वेसी ही फिटिंग करना पड़ेगी जैसी कमपनी से फिटिंग आई थी तब ही आप इसको फिट कर पाओगे इसकी जब बेटरी पेक है वो आप बना पाओगे नहीं तो यह असेंबल नहीं होगा तो इस प्रकार से मुझे जो बेटरी पेक है उसको देख देख के देखना पड़ता है कैसे के असेंबल करना है इसमें तीनो बेटरी सिरीज में लगी है और जो पावर बेंग में थी उसमें पेरलर में लगी थी लेकिन इसमें सिरीज में लगी है इस कारण ही इसमें इसमें साड़े 12 वोल्ट के आस सारे 12 वॉल्ट के लगबग आ रहे है तो हम को वेसे ही पेकिंग करनी जैसी कंपनी से आई ती नहीं तो यह पेकिंग पूरे पेकेज नहीं बन पाएगा और वो असेंबल नहीं हो पाएगा जो उसकी हाउजिंग उसमें नहीं हो पाएगा थोड़ी दिक्कत होती है लेकिन हो जाता है काम तो अभी हम final result भी देखेंगे कि हमने इतना सब मेहनत करी तो हमारे final result वो कैसा कहा रहता है तो इसमें आपको simply solder करना है और यह हमारा battery pack तयार हो गया इसमें किसी प्रकार का कोई protection circuit नहीं है क्योंकि protection circuit इसमें जो protection circuit है वो drill machine में मिलेगा आपको और बागी का protection circuit जो इसके साथ में जो charger आया तो उसमें मिलेगा तो इस battery pack में कोई protection circuit नहीं है तो इसका आप use drill machine के अलावा कहीं और नहीं कीजिएगा तो ज्यादा अच्छा रहेगा नहीं तो आपको लगेगा कि 12V हम कहीं भी लगा कि 12V यूस कर लेंगे लेकिन इसमें कोई protection circuit नहीं है इसका आपको use कहीं और नहीं करना है सिर्फ जो यह drill machine है इसी के साथ आपका use करना है क्योंकि इस drill machine के अंदर over discharge और short circuit प्रोटेशन का circuit लगावा है जो मैंने इसके पहले वीडियो में आपको drill machine का बताया था इसमें आपको बताया था इसमें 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 इसके पावर टेस्ट करते हैं कि इसमें पहले जितना टॉर्क था वह आ गया की नहीं आ गया बिल्कुल इसमें पावर और टॉर्क दोनों ही आ गया आप देख सकते हो अब हम इसकी तॉर्क लिमिट फूल पर गर देता हूं मैं रिल ले तो आप देख सकते हो फूल टॉर्क में चल रहा है और जो आवज जो आ ही वह कि आ यह अब लिद फूल हो गया है और अब यह ड्रील मसीन जैसी नहीं कर लेता हुँ जो यह बेटरी आई थी जो सेल है जो बेटरी पेकर मैं इसको वापिस से डिस्समेंटल कर लूँगा इसका में दूसरा प्योंगा तो उस पर भी मैं वीडियो जल्दी जल्दी बनाऊँगा और यह वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में जरू बताईएगा यह वीडियो और यह वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद